साथियों, हमारे आयुर्विज्ञान शास्त्रों में कहा गया है, सर्व प्राणी भृताम नित्यम आयु युक्तिम अपेक्षते, दैवे पुरुषाकारे च स्थितम ही अस्य बलाबलम। अर्थात संसार में श्रम, सफलता, भाग्य सब कुछ आरोग्य पर, हेल्थ पर ही निर्भर करता है। स्वास्थ्य है तभी भाग्य है, तभी सफलता है। जब हम नियमित रूप से व्यायाम करते हैं तो खुद को फिट और मजबूत रखते हैं। एक भावना जागती है कि हाँ, हम स्वयं के निर्माता हैं। एक आत्मविश्वास आता है। व्यक्ति का यही आत्मविश्वास उसको जीवन के अलग-अलग क्षेत्रों में भी सफलता दिलाता है। यही बात परिवार, समाज और देश पर भी लागू है। एक परिवार जो एक साथ खेलता है, एक साथ फिट भी रहता है। A family that plays together stays together. इस महामारी के दौरान कई परिवारों ने यह एक्सपेरिमेंट करके देखा है। साथ में खेले, साथ में योग प्राणायाम किया, एक्सरसाइज की, मिलकर पसीना बहाया। अनुभव यह आया कि यह फिजिकल fitness के लिए तो उपयोगी बना ही, लेकिन उसका एक और बाय प्रोडक्ट के रूप में emotional bonding, better understanding, mutual cooperation, ऐसी अनेक बातें भी परिवार की एक ताकत बन गई, सहजता से उभर करके आई। आमतौर ये भी देखने में आता है कि कोई भी अच्छी आदत होती है उसे हमारे माता-पिता ही हमें सिखाते हैं, लेकिन fitness के मामले में अब थोड़ा उल्टा हो रहा है। अब युवा ही इनिशिएटिव ले रहे हैं और माता-पिता को भी एक्सरसाइज करने, खेलने के लिए मोटिवेट करते हैं।